उत्तर प्रदेश में सिपाही भर्ती की तयारी शुरू हो गई है। 6,244 स्विपाईयों की भर्ती की ये परीक्षा पेपर लीग के चलते निरस्थ हो गई थी लियाजा इस बार भर्ती बोर्ड हर कदम फूख फूख कर रख रहा है और इस बार भर्ती बोर्ड ने अब सभी जिला कप्तानों से एक रिपोर्ट भी तलब की है और साथ ही प्रश्ण पत्र की सुरक्षा के मद्दे नजर उनसे रिपोर्ट मांगी गई है तो ये तीन तस्वीर आपको दिखा रहे हैं ये पेपर लीग की वज़े से दरसल ये परीक्षा जो फरवरी में होनी थी वो रद हो गई थी और ऐसे में इस बार जब परीक्षा आने वाले कुछ दिनों में होगी तो इसके लिए खास दिशानिदेश भी जारी कर दिये गए है तमाम तयारिया भी इसके लिए शुरू की जा चुकी है पुलिस भरती बोर्ड ने इसके लिए तमाम तयारिया शुरू कर दी है कैसे जो क्रेशन पेपर है वो लीक ना हो इसके लिए क्या कुछ इंतिजाम है इसके रेपोर्ट भी मांगी दई है यूपी पुलिस में 6244 सिपाहियों की भरती परीक्षा में पेपर लीक की फजीहत जेल चुका उत्तर परदेश पुलिस भरती हम परोनती बोर्ड इस परीक्षा को दोबारा संपन कराने के लिए अब फूप फूप कर कदम रख रहा है भरती बोर्ड के ADG अशोप कुमार सिंग की और से सभी जिला कफ्तानों और पुलिस कमिश्टरों को एक पत्र लिखा गया है इस पत्र में तमाम जानकारियां तलब की गई है जिला कफ्तानों से ये पूछा गया है कि उस कोशागार यानि ट्रेजरी के बारे में बताएं जहां पर इस परीक्षा के प्रश्ण पत्र रखे जाएंगे क्या वहां पर डबल लॉक सिस्टम है और अगर कोशागार में डबल लॉक सिस्टम है तो क्या उसकी अलग-अलग चाबियां अलग-अलग अफसरों के पास रखी जाती है या नहीं कोशागार के कोरिडोर से लेकर हॉल तक सभी इलाका सीसी टीवी कैमरों से कवर हो रहा है या नहीं हो रहा है तो CCTV कैमरों, उनकी हाड डेस, उनकी DVR के स्पेसिफिकेशन भी मांगे गए हैं पोशागार में कितने entry exit point हैं, कितनी खीड किया हैं, क्या वो सभी सुरक्षित हैं या नहीं ये जानकारी भी तलब की गई है कर भाहन की कर बार्श दिए टो ओई टो वहते हैं, कितनी ड़कारी तलब कारें पहाथ हैं कितनी च्यों पोशागार यहां पूना, कितने उाम है जाल्स बार्श में उता हैं, ड्समी पासां पहे हैं, कितने बार्श osoल्षित हैंग में इदेंक्क्收 tou Told爱